दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे Gala Gaming के बारे में। Gala Gaming का यूज़ केस क्या है, Gala Gaming के अंदर किस लेवल पे बाइंग और सेलिंग करनी चाहिए, किस लेवल पे स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, केवल 10% का स्टॉप लॉस लगा के किस तरह से आप इसमें डबल पैसा कर सकते हैं, ये आज की वीडियो इसी के ऊपर रहेगी। साथ में जानेंगे किस तरह से 3000 की इन्वेस्टमेंट हमारी केवल एक साल के अंदर छियासी हज़ार रुपये यानी कि 28 गुना बढ़ सकती है। तो सब कुछ मैं डिटेल में बताऊंगा, जस्ट आपको इतना करना है, इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि लास्ट तक आपको समझ में आ जाएगा वेल साइकोलॉजी किस तरह काम करती है, वो किस तरह से आपके पैसे को लूटते हैं। सिंपली एज सिंपल मैं आपको बताता हूँ कि मार्केट के अंदर फोमो क्रिएट करा जाता है किसी भी टोकन को लेके, एकदम से फोमो क्रिएट किया जाएगा। उसके बाद जो वेल्स बैठी रहती है वो अपना पैसा इतना इन्वेस्टमेंट कर देती है, टोकन एकदम से ऊपर ले जाते हैं। फिर रिटेल इन्वेस्टर भागते भागते आते हैं, उसको बाइंग करते हैं ऊपर लेवल पर, और वेल्स क्या करती है वहीं से उसको गिरा देती है और रिटेल इन्वेस्टर का पैसा खा जाती है। इस तरह से डिमांड एंड सप्लाई का काम चलता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको यही समझाऊंगा कि किस तरह से आपको इस ट्रैप के अंदर से बचना है। तो दोस्तों फंडामेंटल जानने के लिए आपको Gala Gaming के ट्विटर हैंडल पे आना है, इनको जब से पहले फॉलो करना है, क्योंकि कुछ भी अपडेट आती है आपको यहाँ से पता चल जाएगा। अब हम आते हैं Gala Gaming बेसिकली है क्या, इसका यूज़ केस क्या है। गेमिंग एक गेमिंग स्टूडियो है, जैसे एक्सी इन्फिनिटी था, एक्सी इन्फिनिटी का या, क्या यूज़ केस था, वो गेम फेमस हुआ जहाँ पर कोई भी करैक्टर खरीदने के लिए एक्सी इन्फिनिटी के टोकन लगते थे। तो उससे क्या हुआ, उस मार्केट के अंदर उसकी एक हाइप बनी, उसके टोकन की वैल्यू बनी और हंड्रेड डॉलर के आसपास वो टोकन चला गया था। अब सेम चीज़ Gala Gaming कर रहा है, बट इसमें बहुत बड़ा अंतर ये है कि Gala Gaming आपको अभी चिल्लड़ रेट पे मिल रहा है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री के लेवल पे आपको इस समय Gala Gaming मिल रहा है। जहां पर एक्सी इन्फिनिटी हंड्रेड डॉलर तक चला गया था, Gala Gaming में अभी काफ़ी पोटेंशियल है। इसके अंदर इतनी सारी गेम लॉन्च होती है, मतलब इसके अंदर कम से कम 20 या 30 से ज़्यादा गेम अभी फ़िलहाल अभी चल रही है। अगर इनमें से एक दो गेम भी हिट होती है तो इसमें क्या होगा, जितनी भी गेम्स है सब में यूज़ किया जाता है इनकी एन एफ टीज़। तो एन एफ टी जो होती है वो Gala Gaming के जो टोकन्स है उससे ही परचेज़ की जाती है। मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे ये वाली एन एफ टी है, कोई गेम है, इसके लिए अड़तीस हज़ार Gala Gaming की ज़रूरत है। तो क्या होता है, लोगों, लोग इसलिए इसको टोकन को बाइंग करते हैं ताकि वो इस एनएफटी को खरीद सके। अभी मार्केट डाउन चल रही है, जिसके कारण इसका सारा असर सारे टोकन के ऊपर आ रहा है, जिस कारण से Gala Gaming में नीचे चल रहा है। अब हम बात कर लेते हैं कि Gala Gaming के अंदर किस तरह से आप तीन हज़ार रुपये लगा के छियासी हज़ार बना सकते हैं। देखिए जो करंट प्राइस जो चल रहा है इसका जीरो पॉइंट जीरो थ्री के लेवल के आसपास चल रहा है, यानी कि 28 गुना अभी ये नीचा है अपने जो ऑल टाइम हाई है। मार्केट कैप 210 मिलियन डॉलर, जस्ट कुछ भी नहीं मार्केट कैप है। ऑल टाइम हाई 0.08 थी। यूज केस मैंने आपको इसको बता दिया कि गेमिंग इकोसिस्टम है और एनएफटी है। अब यहाँ पर काफी ऐसे लोग हैं वो बोलेंगे क्या लॉन्ग टाइम तो मैं नहीं कर पाऊंगा, एक साल तक कौन रखेगा इस टोकन को, आप मेरे को शॉर्ट टाइम के लिए बताओ कि शॉर्ट टाइम में मैं किस तरह से प्रॉफिट जनरेट कर सकता हूँ। मुझे एक महीने के अंदर प्रॉफिट चाहिए, मेरा जो टारगेट है मेरा ये है कि मैं अपना जो पैसा लगाऊं उसका मेरे को 20 या 30% हाथों हाथ पैसा मिलता रहे। देखिए उसके लिए ज़रूरी है आपको हमारा टेलीग्राम चैनल फॉलो करना है। टेलीग्राम का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, कुछ भी सिग्नल आता है एकदम से मैं आपको वहां पर बताता हूं किस लेवल पे बाइंग करना है, कहां स्टॉप लॉस लगाना है, क्योंकि हर चीज़ के लिए मैं वीडियो नहीं बना सकता, तो टेलीग्राम को जाके फॉलो कीजिएगा।
अब हमारा शॉर्ट टर्म टारगेट देख लेते हैं कि हमारी बाइंग कहाँ पर है। 0.03 के लेवल पे, मतलब इसी लेवल के आसपास चल रहा है, 0.3 के लेवल पे हम इसको बाइंग कर लेते हैं। स्टॉप लॉस हमारा क्या होता है 0.026, टारगेट हमारा 0.51, दूसरा 0.7, 0.9। काफ़ी लोग ये पूछेंगे कि भाई तेरे को कैसे पता कि स्टॉप लॉस इस लेवल पे मेंटेन करना है, टारगेट हमारा ये होगा, दूसरा टारगेट ये होगा, ये कैसे आपने करा। तो मैं आपको दोस्तों ये धीरे धीरे समझा दूंगा। फिलहाल मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से आपको समझना है। यदि आप चाहे तो अपना आप भी ये चीज़ प्रिडिक्ट कर सकते हैं। देखिए सिंपली आपको क्या करना है, ट्रेडिंग व्यू ऐप के ऊपर आना है, यहाँ पर टाइप करना है gala gaming, ठीक है। gala gaming आप सर्च करेंगे, ये बाइनांस वाला है, इसको जाके आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने पूरा चार्ट आ जाएगा। अब आप यहाँ देखेंगे इस लेवल पे ये ऑल टाइम हाई था 0.83 डॉलर, इसके बाद लगातार गिरती जा रही है। ये क्या चीज़ें हैं, ग्रीन और हरे, ये ग्रीन और रेड, ये क्या बना है, इसको बोलते हैं कैंडल। कैंडल कैसे समझनी है, धीरे धीरे मैं आपको वीडियो लाता रहूँगा, इसके बारे में पूरा एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा जिससे आपको समझ में आ जाए कि किस तरह से आपको काम करना है। जस्ट आपको इतना करना है, एक सब्सक्राइब बटन को क्लिक करना है, ठीक है, इसको क्लिक करना है, वीडियो को लाइक करना है। अगर कोई टो, और टोकन के बारे में जानना है उसके बारे में आप कमेंट जरूर करें, मैं धीरे धीरे करके सब टोकन को कवर करने वाला हूं। तो, तो दोस्तों अब हम देख लेते हैं कि हमारा स्टॉप लॉस बना कैसे है। देखिए ये एक लेवल है, स्ट्रॉन्ग लेवल यहाँ से आपको दिख रहा है। ये वाला जो लेवल है ना, आप देख रहे हैं इसमें ये वाला, ये वाली जो विग है, ये नीचे वाली, इसमें आप देखेंगे ये आपका, ये देखेंगे ये आपका बन जाता है स्टॉप लॉस। मतलब इस लेवल से नीचे ये गिरने वाला नहीं है, मतलब इसके चांसेस काफ़ी हद तक कम है। 0.027 डॉलर के आसपास का आपका ये स्टॉप लॉस बन जाता है, ठीक है। ये वाला लेवल हो गया। मैंने उसमें कम स्टॉप लॉस इसलिए दे रखा है, ये यदि इसको भी तोड़ता है तो उसके बाद भी थोड़ा बहुत ये स्टेबल हो सकता है, इसलिए मैंने वहाँ पर 0.0265 डॉलर का आपका स्टॉप लॉस दे रखा है। तो आपको अगर शॉर्ट टाइम में रखना है स्टॉप लॉस तो आप ये स्टॉप लॉस जरूर रखें। इसके बाद क्या होगा, आप देखेंगे इस लाइन को टच कर रहा है फिर ऊपर जा रहा है, इस लाइन को टच कर रहा है फिर ऊपर जा रहा है, इस तरह से करके इसने 3-4 बार करा है। अब ये फिलहाल चल रहा है 0.03 लेवल के आसपास। अगर मेरे को शॉर्ट टाइम रखना है तो मेरे को पता है कि यार इस लेवल से नीचे नहीं जाने वाला, अगर इस लेवल से नीचे गिरता है तो ये और भी नीचे गिर जाएगा। तो सिंपली हमारा जो पहला टारगेट है जो निकल के आता है वो 0.05 डॉलर, तो वो ये वाला टारगेट है दोस्तों, ये देख रहे हैं आप, ये वाला टारगेट हमारा पहला टारगेट हो गया, ठीक है, जो मैंने लगा रखा था। इस लेवल से क्या हुआ, दो बार ये गया, दो बार इसने क्या करा, टच करा इसको, इस वाले लेवल को देख रहे हैं 0.05 लेवल को इसने दो बार इसने यहाँ पर इसने टच करा है, ठीक है। एक बार गया फिर नीचे आया, फिर दोबारा गया फिर नीचे आया। अब इसका जो अगला टारगेट होगा वो ये वाला होगा, इसको दोबारा से टच करेगा। उससे पहले आपको क्या करना है, इस लेवल से नीचे ही पहले एग्जिट मार देना, क्योंकि क्या पता इस बार भी इसको टच करने से पहले दोबारा से ये एग्जिट कर जाए। तो आपको सिंपली यहाँ पर एग्जिट करना है, प्रॉफिट लेना है। उसके बाद फिर लोग यहाँ पर ये कहेंगे कि यार ये इसको अगर तोड़ देता है और ये और ऊपर चला जाता है फिर क्या करें, अगर ये इसको ब्रेक कर देता है और यहाँ पर 2-3 कैंडल और बन जाती है, फिर से दोबारा से बाइंग कर देना। बट इस बार क्या रहेगा, इस बार थोड़ा सा अलग ये रहेगा कि पहले जो आपका स्टॉप लॉस 0.027 डॉलर का था वो अब स्टॉप लॉस ये बन जाएगा। यानी कि अगर आप यहाँ से बाइंग करेंगे zero point zero फाइव डॉलर के आसपास से आप बाइंग करेंगे तो आपका जो स्टॉप लॉस बनेगा वो ये बनेगा zero point zero five two seven के आसपास का आपका स्टॉप लॉस ये बनेगा। और नेक्स्ट जो टारगेट रहेगा वो आपका रहेगा ये वाला, ये वाला आपका नेक्स्ट टारगेट रहेगा 0.06, इसके बाद आपका 0.07, इस तरह से आप टारगेट अपना बना सकते हैं 0.09। तो इन ये सपोर्ट, ये मेजर सपोर्ट्स होती हैं, इनको आपको चेक करना है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि केवल कितनी सी स्टॉप लॉस से आपको कितना बड़ा प्रॉफिट आ, आ सकता है। ये देखिए केवल स्टॉप लॉस कितना है और प्रॉफिट देखिए कितना बड़ा है। स्टॉप लॉस जस्ट इतना सा है आपका केवल टेन परसेंट का, और प्रॉफिट यहाँ पर ये निकल के आ जाता है ऑलमोस्ट डबल। ये देखें एक सौ चालीस परसेंट, एक सौ सत्तर परसेंट, इस तरह से आपको प्रॉफिट निकल के आ सकता है और इस तरह से ही प्रॉफिट बनता है। बट इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने सारे पैसे इसके अंदर लगा दीजिए। cryptocurrency हाईली वोलेटाइल है तो आपको जस्ट इतना ही लगाना है टेन परसेंट के आसपास अपनी सेविंग का, कि आपको अगर ये लॉस भी हो जाए तो कोई फाइनेंशियल क्राइसिस ना हो। फाइनेंशियल क्राइसिस सबसे मेन चीज़ है दोस्तों, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने कर्जा ले लिया, लोन ले लिया और फिर आप इसके अंदर पैसा लगा रहे हैं। अब हम आते हैं अपने लॉन्ग टाइम टारगेट के ऊपर, जो हमने बताया था कि लॉन्ग टाइम टारगेट में किस तरह से आप इसके अंदर प्रॉफिट बना सकते हैं। अगर किसी का इसके अंदर पैसा लगा हुआ है, वो लॉस में चल रहा है, अभी मान लीजिए अगर किसी का दस हज़ार रुपये लग रहा था और वो तीन हज़ार रुपये के आसपास रह गया है, सत्तर परसेंट के आसपास उसका लॉस हो चुका है, उस, उसके पास भी क्या होप है कि वो अपना जो पैसा है उसको रिकवर कर पाएगा? देखिए पैसा तो रिकवर हो जाएगा, उसके बावजूद भी उसको और प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, क्योंकि cryptocurrency में अगर जिसने दो हज़ार इक्कीस में इन्वेस्टमेंट करा था वो जानते हैं कि जब मार्केट बढ़ती है तो कितना गुना मार्केट बढ़ती है। बी टी टी की हम बात करते हैं, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन डॉलर के आसपास का टोकन था, दो तीन दिन के अंदर ही उस टोकन ने पचास गुना अपना प्रॉफिट दिया था लोगों को। तो जब मार्केट बढ़ेगी तो दोस्तों इस तरह बढ़ेगी, दस गुना बीस गुना, पता ही नहीं चलेगा आपको gala gaming कब जीरो पॉइंट वन टू हो गया, कब जीरो पॉइंट फिफ्टी डॉलर तक चला गया, इस तरह से ही मार्केट बढ़ती है। अब हम यहाँ पर देख लेते हैं हमारी आज एंट्री होती है तीन हज़ार रुपये की। स्टॉप लॉस मैंने आपको बता दिया, स्टॉप लॉस में हज़ार रुपये का केवल स्टॉप लॉस रखना है। देखिए जाने को हमारे पास केवल हज़ार रुपये है, आने को देखिए हमारे पास टारगेट क्या है। अगर मैं इसको लॉन्ग टाइम में रखना चाहता हूँ, केवल तीन हज़ार इन्वेस्टमेंट करी, एक हज़ार रुपये का आपने इस यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया, ठीक है, यानी कि ट्वेंटी से थर्टी परसेंट के आसपास मैंने स्टॉप लॉस लगा दिया और मैं भूल गया। शॉर्ट टाइम में तो दस परसेंट का लगाना है और लॉन्ग टाइम में मैंने लगा दिया इसमें यहाँ पर बीस परसेंट का। अब यहाँ पर यह आता है कि यार इस लेवल का कैसे लगा दिया, ये दे, देखिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग आपका स्टॉप लॉस है, ये वाला सबसे स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस है। आप यहाँ पर देखेंगे पिछले इसका मैं आपको दिखाता हूँ, ये 2021 का है, 2021 का सपोर्ट है दोस्तों। ये वाला जो सपोर्ट है ना 0.02 डॉलर का, ये 2021 के आसपास का सपोर्ट है। देखेंगे 0 पॉइंट, ये वाला 0.02 डॉलर के आसपास का ये स्टॉप लॉस बैठता है इस लेवल पे, ठीक है।
हाँ इस लेवल पे ये स्टॉप लॉस बैठता है, मतलब ये इतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इसका, इससे नीचे अगर gala gaming जाता है तो बिल्कुल एग्जिट मार देना वहाँ से। हमारा बस ये टारगेट है कि यार हमको लॉन्ग टाइम भी रखना है चीज़ें, तो हमें पता रहनी चाहिए कि यार कितना और गिर सकता है। मैक्सिमम इस लेवल तक जाएगा अगर गिरने की बात आती है तो मेरा तीन हज़ार रुपये मैक्सिमम दो हज़ार रुपये हो जाएगा। बट मेरा जो टारगेट है उसके हिसाब से मेरा पहला टारगेट बनेगा ग्यारह हज़ार रुपये, फिर मेरा दूसरा टारगेट बीस हज़ार, तीसरा टारगेट मेरा चालीस हज़ार और जो मेरा चौथा टारगेट है जो इसका ऑल टाइम हाई है वो है छियासी हज़ार, यानी कि तीन हज़ार से मैं छियासी हज़ार ऐसे बना सकता हूँ। दोस्तों इस तरह से ही मैं आपको धीरे धीरे समझाऊंगा कि कैंडल कैसे बनती है, कैंडल को कैसे पहचाने, किस तरह से ट्रेडिंग करें, सब कुछ आपको धीरे धीरे मिलता रहेगा। जस्ट आपको इतना करना है कि ये जो चैनल दिख रहा है इसको सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और एक कमेंट जरूर करना है।